सुहाना मेरी जंदगी है मेरे लिए वो मेरा सब कुछ है मेरे जीने का मकसद है वो और आज मेरी अपनी पेटी मेरा अपना खून मुझे ही नहीं पहचान रहा कोई तो तरीका होगा ना उसे उसे ठीक करने का उसकी याददाश वापस लाने का प्लीज दॉक्टर साब ट्राइन अंडिस्टाइड दॉक्टर साब मैं मैं उसे विदेश लेजाओ किसी एक्स्पोरी डॉक्टर के बास क्या लगते है आपको वह बहां जाकर ठीक हो जाएगी नहीं संजय जी ऐसा कोई तरीका नहीं यह सब एक्सिडेंट से हुआ है आप लोगों को उसे टाइम देना होगा और सब रखना होगा पर आइसे केसिज में अकसर वक्त लग जाते हैं और साथ ही उसे पात करते वक्त आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि उसकी हालत अभी भी नाजुक है इसे बात करते हुए आपको बिल्कुल नॉर्मल बहेव करना होगा जैसे कुछ हुआ है नहीं ज्यादा सवाल पूछ कर उसे स्ट्रेश मत दीजिएगा थैक्य। सुहाना मैम सुहाना विता नर्स आपको बुला रहे हैं आपकी दवा का टाइम हो गया यहारा नाम सुहाना मैं...मैं कौन हूँ? पेटा, आप हमारी यानि की संजय दिवान की बेटी हैं और आपका नाम सुहाना दिवान है सुहाना दिवान लेकी नगर ऐसा है तो मुझे ऐसा क्यों लगता है कि यह नाम मेरा नहीं है अब प्लीज मुझे मेरे भारे में कुछ और बताईए मैं जानना चाहती हूँ कि मैं कौन हूँ? बिटा बिटा एक्चुली आपका एक्सिडेंट हो गया था आपके सर पर चोट लगी है जिसकी वज़े से आपके याददाश चली गए लेकिन बिटाप गभराने की कोई बात नहीं है डॉक्टर ने काया कि बहुत चल्दी आपके जबन ठीक हो जाएंगे और आपके याददाश वापस आजाएगी पर शुटार वापस पूप बढ़े जवाब आपके महल ने अपके यादश रवाए लेवारी इस निवेए पर लोगे ना प्रवेव सापके। ये एक छोटा सा चेक है, आपके उस अब ड्रीम प्रोजेक्ट हॉस्पिटल के लिए है. इरज, ये पैसा मैं अपने फाइदे के लिए ने ले रहा हूँ. उस लड़की को नई जिन्दगी मिल जाएगी, इसलिए मैंने हां की थी. और रहा सवाल इन पैसों का, तो इन से कई गरीब लोगों को उनके इलाज में मदद मिलेगी. मैं नो, डॉक्टर. मैं समझता हूँ कि आपने कुछ भी गलत नहीं किया. उस लड़की को नई रिल्टेफ नहीं है. उसका चेहरा पुरी तरह से जल चुका है. यहां तक कुछ बिचारे की यादता आचा चुकी है. मेधा मुझे नहीं लगता है कि उसका कोई रिष्टेदार यहां आने बाला है पैसा परने के लिए. मेरी बात समझ, मेधा. अगर अगर मैं उसे एक नया नाम, एक नहीं पहिछान दी तो नहीं, तो कोई पुरा ही है. देखो धीरेज, मैं समझता हूँ कि तुम उस लडगी को नया जीवन देके कोई गलत नहीं कर रहे हो. लेकिट फिर भी. मेधा, प्लीज. अधिक मेरे बास को नहीं है. किसी भी तरह, किसी भी हाल में उसकी सचर रियाच कर दो. निता, बैया, किसी भी वक्त अस्पताल बहुत सकती. लेकिन भी प्लीज. सुवाना की दस्वियर. ना सिर्फ आपने उस बैचारी लडगी को नई जिंदी की दिये, बल्गे हम सबको हमारे सारे दिवान परिवार को खुशी दिये. कैसे कहूं बस एक रिक्वेस्ट है आपसे. मिता, ये रास किसी भी हाल में रास रखना, प्लीज के. ये लड़की हमारे, हमारे इस दिवान परिवार का हिस्सा है. कुछ भी हो जाएए, ये रास रासी रहे, प्लीज.